हे दोस्तों, welcome to this channel. मैं हूं राहुल और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं inter process communication के बारे में। तो ये एक operating system का सीरीज़ चल रहा है, तो अगर आपको सारे वीडियोस देखना है तो आई बटन को चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए देख लिया जाए। Inter process communication को हम I P C भी कहते हैं। So the inter process communication is a capability supported by an operating system that allows one process to communicate with another process. अब ये जो inter process communication होता है, इसी को यूज़ करके एक प्रोसेस दूसरे प्रोसेस के साथ कम्युनिकेट कर पाता है। The processes can be running on the same computer और different computers connected through a network. तो ये जो processes होते हैं जो कि inter process communication का यूज़ करके एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं, ये एक सिंगल कंप्यूटर के भी हो सकते हैं या तो मल्टीपल कंप्यूटर्स जो कि एक सिंगल नेटवर्क के अंदर कनेक्टेड हैं उनके बीच भी हो सकते हैं। यानी कि अगर एक सिंगल कंप्यूटर के अंदर बहुत सारे processes रनिंग फेज में है तो वहाँ पर वो एक दूसरे के साथ I P C का यूज़ करके कम्युनिकेट कर पाते हैं। और अगर एक सेम नेटवर्क के अंदर मल्टीपल कंप्यूटर्स कनेक्टेड है तो वहाँ पर दो अलग अलग कंप्यूटर्स में अगर दो प्रोसेस रनिंग फेज में है तो वो एक दूसरे के साथ I P C का यूज़ करके कम्युनिकेट कर सकते हैं। I P C enables one application to control another application and for several applications to share the same data without interfering with one another. तो जब एक सिंगल कंप्यूटर के अंदर मल्टीपल processes एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं तो वहाँ पर वो जो processes होते हैं वो सेम मेमोरी को ही यूज़ कर रहे होते हैं। अब अगर वही सेम मेमोरी के अंदर कोई एक स्पेसिफिक डेटा को दो processes अलग अलग तरीक़ा से मैनेज कर रहे हैं तो वहाँ पर वो आपस में कोई भी इंटरफेरेंस क्रिएट नहीं करेंगे, वो दोनों इंडिपेंडेंटली अपना अपना जो टास्क है वो कंप्लीट कर सकते हैं। I P C is required in all multi programming systems. तो जितने भी मल्टी प्रोग्रामिंग सिस्टम्स होते हैं उसमें I P C का यूज़ होता है। लेकिन अगर कोई सिंगल प्रोसेस operating system हो गया, जैसे कि डॉस एक सिंगल प्रोसेस operating system है, तो इसमें एक टाइम पे एक ही प्रोसेस रनिंग फेज में होता है, तो इसीलिए इसमें I P C का यूज़ नहीं होता। लेकिन अगर हम ओ एस टू या तो एम एस विंडोज़ की बात करें, इसमें कि I P C को यूज़ किया जाता है और इन सारे operating system के अंदर जो I P C का यूज़ होता है उसका नाम है डायनामिक डेटा एक्सचेंज। अब ये जो I P C यानी कि inter process communication होता है, यहाँ पर मेनली दो तरह के मॉडल्स को यूज़ किया जाता है। पहला है Shared memory और दूसरा है message passing. तो इन दोनों मॉडल्स को हम अपने अगले वीडियो पे कवर करेंगे। तो फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक करना मत भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। Thank you दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। हम फिर मिलेंगे अपने अगले वीडियो में।